हेलो गाइस, HTML और CSS से इस सिंपल प्रोजेक्ट में हम ये वाला डिज़ाइन बनाने वाले हैं। इस सिंपल डिज़ाइन से आपके HTML और CSS के काफ़ी बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। देखो, मैं तुमको बड़े प्रोजेक्ट भी बनवा सकता हूँ और फ्यूचर में हम बड़े प्रोजेक्ट्स डेफिनेटली बनाने वाले हैं, लेकिन छोटे-छोटे डिज़ाइन बनाने से तुम्हारे कोर कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्टिंग के। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपने वी एस कोड में चला जाता हूँ और वी एस कोड में आने के बाद हम यहाँ पर सबसे पहले एक फाइल बना लेते हैं index dot H T M L, और साथ ही मैं यहाँ पर एक CSS की फ़ाइल भी क्रिएट कर लेता हूँ style dot C S S, और स्टाइल डॉट CSS की फ़ाइल को हम लिंक कर लेते हैं HTML की फ़ाइल से। तो HTML की फ़ाइल में हम सबसे पहले यहाँ पर एक बॉयलर प्लेट जनरेट कर लेते हैं और इसके हेडर में हमको लिंक लिखना है और HTML हमको सजेशन में शो करा देता है C S S style dot C S S, तो हमें इसको एंटर करना है। हमने यहाँ पर CSS की फ़ाइल को भी अटैच कर लिया है। अभी सबसे पहले क्या करते हैं, मैं एक सेक्शन एलिमेंट का यूज़ करता हूँ और सेक्शन एलिमेंट का यूज़ करके हम इसमें क्लास डिक्लेयर कर देते हैं, क्लास और फीचर्स। और आईडी की बात करते हैं तो मैं यहाँ पर आईडी भी डिक्लेयर कर देता हूँ इसकी आईडी और सेम फीचर्स। और इस सेक्शन में ये सेक्शन होने वाला है हमारा कम्प्लीटली फीचर्स सेक्शन। तो इसके लिए हमको क्या करना होगा, इनसाइड दिस सेक्शन हम एक डिव बना लेते हैं और उस डिव को हम क्लास नेम डिक्लेयर कर देते हैं यहाँ पर कंटेनर। तो सिंपल है, यहाँ पर हमने एक सेक्शन लिया है और सेक्शन में हमारे पास एक डिव है कंटेनर, और इस कंटेनर में हम एक हेडिंग लिख लेते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम आउटपुट में देखते हैं तो स्टार्टिंग में हमारे पास एक हेडिंग है, तो इस हेडिंग को मैं यहाँ पर एच टू डिक्लेयर कर देता हूँ। एच टू डिक्लेयर कर दिया है और फीचर्स। और अभी चलते हैं यहाँ पर एक अनदर डिव क्रिएट कर लेते हैं जिसमें हम ग्रिड बनाने वाले हैं। तो डिव और क्लास का नेम यहाँ पर डिक्लेयर कर देता हूँ फीचर्स ग्रिड, जिसमें हमारे पास ग्रिड होंगे, थ्री बॉक्सेस टाइप होंगे। तो इनसाइड दिस डिव एक अनदर डिव बना लेते हैं और इस डिव को हम क्लास रखने वाले हैं फीचर।
क्लास फीचर। और देखें अगर अभी चल के अपने डिज़ाइन में, तो यहाँ पर हमारे पास एक इमेज है और इमेज के बाद एक हेडिंग है और हेडिंग के बाद बात करते हैं तो हमारे पास एक पैराग्राफ है। तो हमको क्या करना होगा, फीचर में हमको एक इमेज पुट करनी है। मेरे पास ऑलरेडी एक इमेज है तो उसका पाथ मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ। और इमेज को सेट करने के बाद एक हेडिंग है हमारे पास, तो एच थ्री मैं उसको डिक्लेयर कर देता हूँ फीचर वन। और पैराग्राफ में हम यहाँ पर कोई टेक्स्ट लिख लेंगे, brief description of this feature. तो यहाँ पर हमारा एक फीचर ग्रिड तैयार हो चुका है। तो अभी मुझको क्या करना है, क्लास तो सेम ही रखनी है क्योंकि हम डिज़ाइन, तीनों का डिज़ाइन सेम रहने वाला है। तो क्लास फीचर, तो अभी इसको सिंपल कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। First copy and then paste and again paste. Images भी मैं इसमें सेम ही रखने वाला हूँ। तो सिंपल चेंजिंग क्या करना है, एच थ्री में यहाँ पर मेरे पास फीचर वन है, इसमें फीचर टू कर देते हैं और इसमें फीचर थ्री कर देते हैं। और ये फीचर वन टू थ्री यहाँ पर हो चुका है। तो CSS में चल के सबसे पहले मैं यहाँ पर ग्लोबल CSS लिख लेता हूँ, मार्जिन ज़ीरो और पैडिंग ज़ीरो, और इसको कर लेते हैं बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स। और इसके बाद एक बॉडी को कॉल करेंगे। बॉडी को कॉल करके हम इसमें लिखने वाले हैं फॉन्ट फैमिली, इसका चेंज कर देता हूँ फॉन्ट फैमिली, और इसकी लाइन हाइट कर देते हैं यहाँ से बॉडी की 1.6। ऐसे ही कलर डिक्लेरेशन कर लेते हैं और बॉडी का कलर मैं कर देता हूँ वाइट। और इसके बाद कॉल करते हैं यहाँ पर कंटेनर को, और कंटेनर को कॉल करने के बाद हमें यहाँ पर देखना होगा डिज़ाइन में कंटेनर की विड्थ रख लेते हैं यहाँ पर नाइन्टी परसेंट। हाँ, नाइन्टी परसेंट सही रहने वाली है, तो नाइन्टी परसेंट। और मैक्स विड्थ की बात करते हैं तो मैक्स विड्थ रहने वाला है टू हंड्रेड पी एक्स। और कंटेनर के मार्जिन की बात करें तो मार्जिन ज़ीरो और ऑटो।
तो कंटेनर भी हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद बात करते हैं फीचर्स की। तो फीचर्स को कॉल करके हमको क्या करना होगा कि पैडिंग कर लेते हैं इसको सिक्सटी पी एक्स और ज़ीरो। बैकग्राउंड कलर यहाँ पर चेंज कर लेते हैं हैश एफ नाइन एफ नाइन और एफ नाइन। और इसका जितना भी टेक्स्ट रहने वाला है इनसाइड फीचर्स हमारे, उसके टेक्स्ट को हम अलाइन कर लेंगे सेंटर में। और रही एच टू की बात हेडिंग की, तो हेडिंग को थोड़ा सा मार्जिन से बॉटम कर लेते हैं और फॉन्ट का साइज़ इंक्रीज़ कर लेते हैं। फॉन्ट साइज़ 2.5 ई एम और मार्जिन बॉटम 40 पी एक्स। ऐसे ही अभी यहाँ पर नेक्स्ट क्लास है हमारी यहाँ पर फीचर्स ग्रिड। तो मैं CSS में चल के फीचर्स ग्रिड को कॉल करता हूँ। और सबसे पहले तो जो हमारा फीचर्स ग्रिड है वो फ्लेक्स रहने वाला है। और उसके बाद मैं इसमें स्पेस अराउंड जस्टिफाई कंटेंट कर देता हूँ, जस्टिफाई कंटेंट स्पेस अराउंड, और फ्लेक्स रैप कर देते हैं इसका हम रैप। और इसके बाद अभी नेक्स्ट क्लास है हमारे यहाँ पर फीचर, जिसमें हमने थ्री डिव्स को सेम क्लास डिक्लेयर की हुई है। तो क्या करते हैं, फीचर को कॉल करते हैं और फीचर का बैकग्राउंड कलर कर देते हैं हम यहाँ पर वाइट। और फीचर में हम पैडिंग डिक्लेयर कर देते हैं ट्वेंटी पी एक्स और इसमें थोड़ा मार्जिन डिक्लेयर कर देते हैं टेन पी एक्स मार्जिन। फ्लेक्स की बात करते हैं तो यहाँ पर ज़ीरो वन थर्टी परसेंट फ्लेक्स कर देते हैं इसको। थोड़ा सा बॉक्स शेडो डिक्लेयर कर देते हैं इसमें, box shadow zero two P X four P X और R G B A zero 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 and zero point one. थोड़ा सा इसका बॉर्डर रेडियस भी कर देते हैं, बॉर्डर रेडियस फाइव पी एक्स। और इसमें थोड़ा सा हम ट्रांजिशन ऐड कर देते हैं, ट्रांसफॉर्म ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड। थोड़ा सा ओवर भी इसमें कर लेते हैं फीचर में, तो फीचर ओवर और इसमें ट्रांसफॉर्म डिक्लेयर कर देते हैं और इसको थोड़ा ट्रांसलेट वाई और माइनस से टेन पी एक्स डिक्लेरेशन कर लेते हैं। अभी इसका आउटपुट चेक करते हैं तो ये हल्का सा पॉपअप कर रहा है टॉप की साइड, तो इसको माइनस ट्वेंटी कर लेते हैं। थोड़ा सा और इसमें पॉपअप ऐड कर लेते हैं, जैसे माइनस ट्वेंटी पी एक्स। और इसके बाद आती है हमारे पास इमेज वाला सेक्शन, तो इमेज को कॉल करते हैं फीचर इमेज, और इमेज की विड्थ हम यहाँ पर डिक्लेयर कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट करने के बाद ये फिक्स हो जाएगी और उसके बाद थोड़ा सा इसको मार्जिन बॉटम कर लेते हैं, मार्जिन से बॉटम कर लेते हैं इसका हम ट्वेंटी पी एक्स। और उसके बाद थोड़ा सा फीचर्स की जो हेडिंग है ना उसको भी थोड़ा सा हम यहाँ पर मैनेज कर लेंगे। बॉटम से कर लेते हैं इसको फिफ्टी, फिफ्टीन पी एक्स और इसका कलर यहाँ पर चेंज कर लेते हैं ज़ीरो ज़ीरो सेवन बी और एफ एफ। लास्ट में आता है हमारे पास है हेडिंग के बाद पैराग्राफ, तो पैराग्राफ का कलर चेंज करते हैं और इसका थोड़ा सा साइज़ जो है वो चेंज कर लेते हैं। तो इसका फ़ॉन्ट साइज़ मैं यहाँ पर डिक्लेयर कर देता हूँ वन ई एम फीचर पी और कलर इसका कर लेते हैं हम हैश फाइव फाइव फाइव। तो आई थिंक अभी ये हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुका है। तो अभी चलते हैं आउटपुट की तरफ और आउटपुट मैच करते हैं। तो यहाँ पर हमारा आउटपुट एग्जैक्टली सेम हो चुका है। तो ये सिंपल प्रोजेक्ट था जिसमें हमने ट्रांसफॉर्म और ओवर और थोड़ा सा मार्जिन बॉटम और H T M L C S S की कुछ प्रॉपर्टीज़ यूज़ किए। तो आई होप गाइस आपको ये सिंपल प्रोजेक्ट पसंद आया होगा। तो ऐसे ही वीडियोस सीखने के लिए और कोडिंग के H T M L, C S S, JavaScript, React के कंसेप्ट सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।